Rich are getting richer वाला सीन चल रहा है। आपको गलत तरीके का ड्रीम भी बेचा जा रहा है एजेंट्स की तरफ से। You can learn something new here. तो अपने इंडिया और Canada की पॉलिटिकल टेंशन के बारे में भी बात करते हैं। तो हर स्टोरी के अंदर ना एक तो बैड साइड होती है और एक गुड साइड होती है, बट Canada आज के टाइम में ना बहुत ज़्यादा बैड रेपुटेशन से सराउंडेड हो रखा है। तो रियल क्या सिचुएशन है इस टाइम? क्या सच में बहुत बुरा हाल हो रखा है यहाँ पे लोगों का, या फिर चीज़ों को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के दिखाया जा रहा है? और साथ में जितनी भी Canada के अंदर इस टाइम प्रॉब्लम्स चल रही हैं, क्या इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को स्केपगोट बना के दिखाया जा रहा है? सो गाइस, अगर आप Canada आने का प्लान कर रहे हो बट आप इन चार चीज़ों से घबरा रखे हो, पहला कि अब इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के वीजाज जो हैं वो कम कर दिए जाएंगे, दूसरा नए इमिग्रेंट्स के लिए Canada के अंदर जॉब मार्केट बिल्कुल खत्म हो चुकी है, तीसरा आपको यहाँ पे रहने को घर नहीं मिलेगा, आप होमलेस ना हो जाओ, फोर्थ इंडिया और Canada की जो पॉलिटिकल टेंशन चल रही है। सो अगर ये सारे कंसर्न आपके माइंड में चल रहे हैं then guys this video is definitely going to be very useful to you and I would suggest आपके अगर फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी कोई Canada आ रहा है तो उसके साथ भी आप ये वीडियो जरूर शेयर करें। तो सबसे पहले तो अपने बात करते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के बारे में कि वीजाज का क्या सीन चल रहा है। Canada के मिनिस्टर ने थोड़ी सी एक बात बोल दी थी कि हम कैपिंग करने वाले हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पे, बट क्या एक्चुअल में अब जो 2024 के अंदर स्टूडेंट्स Canada आना चाह रहे हैं, क्या उनके ऊपर कोई इंपैक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? हेल्प को आप ऑलरेडी जानते होंगे, आज की वीडियो के भी वो अपने स्पॉन्सर्स हैं, तो उनके जो सीईओ है ना वो हायर गवर्नमेंट ऑफिशियल से मिले थे, तो उनकी जो भी टॉकिंग्स वगैरह हुई हैं वो अपने इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाले हैं। देखो Canada के अंदर स्टूडेंट्स बहुत तरीके से आ रहे हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में पढ़ने आ रहे हैं, कुछ पब्लिक कॉलेजेस में पढ़ने आ रहे हैं और कुछ प्राइवेट कॉलेजेस में पढ़ने आ रहे हैं, बट साथ में ही बहुत सारे स्कैम भी चल रहे हैं। स्टूडेंट्स क्या डमी एडमिशन लेके Canada आ जाएंगे, उनका स्टडी से कोई लेना देना नहीं होता, कॉलेजेस का स्टडी से कोई लेना देना नहीं होता, प्लस उनकी स्टडी खत्म होने के बाद वो वर्क परमिट के लिए भी एलिजिबल नहीं होते। तो इस तरीके के जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस है ना, गवर्नमेंट होपफुली उन कॉलेजेस को टारगेट करने वाली है कि उन कॉलेजेस में जो बच्चे एडमिशन लेके study visa लगाने की ट्राई करेंगे शायद उन्हें इंपैक्ट देखना पड़ सकता है फ्यूचर के अंदर। बट अगर आप सारी चीजें अच्छे से प्लान कर रहे हो, अच्छी यूनिवर्सिटी या फिर अच्छे पब्लिक कॉलेज में पढ़ने जा रहे हो, then बहुत कम चांसेस हैं कि आपको आने वाले टाइम में इस चीज से सफर करना पड़े। तो Canada की गवर्नमेंट भी ये चीज बहुत अच्छे से जानती है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स Canada की इकोनॉमी में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दे रही हैं। लगभग ये इंडस्ट्री जो है वो 30 बिलियन डॉलर के अराउंड पहुंच चुकी है और ये एक साल के स्टैट की बात कर रहे हैं अपने। सो अनटिल और अनलेस आप किसी प्राइवेट कॉलेज में जा रहे हो, आपको गलत तरीके का ड्रीम भी बेचा जा रहा है एजेंट्स की तरफ से या फिर कॉलेज की तरफ से, तो उस तरीके के केसेस को ये कम करना चाह रहे हैं। बाकी सारी चीजें जैसे अभी तक चल रही हैं सीमलेस आगे भी शायद चलती रहेंगी। सो अपने सेकंड पॉइंट पे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि जॉब क्राइसिस जो इस टाइम Canada में चल रहा है। अब एक चीज आपको सिंपल सी सोच के आनी है कि Canada आप मिनिमम वेज पे काम करने के लिए, लेबर बनने के लिए तो नहीं आ रहे ना। So you have to bring some special skills here, और अगर आपके पास नहीं है कोई special skills, you can learn something new here. For example Canada की गवर्नमेंट को जब वो पीआर बांटते हैं उन्हें कैटेगरी बेस्ड ड्रॉ निकालने पड़ रहे हैं ताकि लोगों को पता चल सके कि इन सारी चीजों की शॉर्टेज है, ये सारी स्किल्स अगर आपको आती हैं या अगर आप सीख सकते हो तो Canada के अंदर आप ग्रो कर सकते हो, पीआर ले सकते हो, पैसे कमा सकते हो। उन सारी चीजों के ऊपर मैं ऑलरेडी एक दो वीडियोस बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। और पिछले एक दो सालों के अंदर कुछ इवेंट्स हुए थे बैक टू बैक, उसकी वजह से इस टाइम हमें जरूर थोड़ा सा बैड फेस देखना पड़ रहा है। बट वो बुरा टाइम किसके लिए है? जो न्यू इमिग्रेंट्स यहाँ पे आ रहे हैं, न्यू एंट्री लेवल जॉब्स एक बार ढूँढने निकल रहे हैं। अगर आप अपनी किसी स्ट्रीम में स्किल सेट बना चुके हो, एक्सपीरियंस वर्क का ले चुके हो, then आपको नया काम ढूँढने में यहाँ पे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो अब अपने थर्ड पॉइंट पे भी बढ़ेंगे, बात करेंगे हाउसिंग क्राइसिस के बारे में। और बहुत ज्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को ना स्केप गोट बनाया जा रहा है, बलि का बकरा बनाया जा रहा है कि इनकी वजह से यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो रही है। तो उस सारी चीजों के ऊपर अभी अपनी बात करेंगे, बट बीच में ब्रेक लेते हैं अपने आज के स्पॉन्सर्स के लिए। सो गाइस, अगर आप अपनी होम कंट्री में बैठे हो, आपको फ्री काउंसलिंग चाहिए जो कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट भी हो, then Help can help you. So Help coaches से आप one on one free counselling ले सकते हो जो कि हेल्प करने वाले हैं आपके लिए सबसे बेस्ट कॉलेज या फिर कोर्स चूज करने में। So they are not like a traditional agent and इन्होंने सबसे अमेजिंग एक न्यू प्रोग्राम लॉन्च किया जो कि आज तक किसी ने भी नहीं किया, that is CESP Canadian Express Study Program, जिसके अंदर अगर आप हेल्प के थ्रू Canada के अंदर 2024 के अंदर किसी भी इनटेक में अप्लाई करके ऑफर एक्सेप्ट करते हो, then उसके बाद जब आप Canada पढ़ने आ जाओगे आपको free of cost registered immigration lawyer provide किया जाएगा, आपको $800 गारंटीड कैश बोनस दिया जाएगा जिस टाइम आप Canada लैंड करोगे। और इवन आपकी स्टडी खत्म होने के बाद जब आपको वर्क परमिट अप्लाई करना होगा या फिर पीआर अप्लाई करनी होगी, उस टाइम भी आपको Immigration Lawyer से फ्री काउंसलिंग प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो गाइस इसलिए वेट किस बात का है, आपका आइल्स का स्कोर, पासपोर्ट, ट्रांसक्रिप्ट अगर सब आपकी रेडी है तो आज ही जाके आप फ्री काउंसलिंग बुक कर सकते हो आपके WhatsApp number and email ID से। एंड जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी Canada है जिन्हें कॉलेज चेंज करने के लिए हेल्प चाहिए, then वो स्टूडेंट्स भी ये सारे बेनिफिट्स का फायदा ले सकते हैं। बस आपको साइन अप के टाइम में जो आपकी कंट्री है वो Canada मेंशन करनी रहेगी। तो गाइस ये सारा था हेल्प के बारे में। अब अपने बढ़ते हैं वीडियो के अंदर। तो अब अपने बात कर रहे थे हाउसिंग क्राइसिस के बारे में कि किस तरीके से इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को ब्लेम किया जा रहा है कि इतनी अमाउंट में एकदम से Canada आ गए और एकदम से फिर हाउसिंग शॉर्टेज हो गई। बट ये जो सिचुएशन है ये बहुत गलत तरीके से मिस रिप्रेजेंट करी जा रही है। बहुत से ऐसे एरियाज हैं जहां पे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं ही नहीं, वहां पे भी हाउसिंग क्राइसिस चल रहा है, वहां पे भी रेंट जो है वो लोगों से अफोर्ड नहीं किया जा रहा। और ये सारी सिचुएशन के लिए सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन है कि हाउसेज बनाए ही नहीं जा रहे। जिस तरीके से इमिग्रेशन को प्रमोट कर रहे हैं उतनी स्पीड से घर नहीं बन रहे हैं। सेकंड चीज, इंटरेस्ट रेट्स जो है वो बढ़े जा रहे हैं, जिससे रेंट बहुत ज्यादा बढ़े जा रहा है। सो नो डाउट किसी हद तक कुछ पार्ट्स के अंदर, कुछ सिटीज के अंदर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की वजह से डिमांड जो है हाउसिंग की बहुत ज्यादा बढ़े जा रही है। बट इस हाउसिंग क्राइसिस के पीछे और बहुत बड़ी बड़ी गेम चल रही है। बहुत से लोग वो कहते हैं ना कि रिच are getting richer वाला सीन चल रहा है। सो इसलिए बड़ा इजी होता है किसी को भी स्केप गोट बना के आगे प्रेजेंट कर दिया जाए कि हाँ भाई इन लोगों की वजह से ये सारी प्रॉब्लम चल रही है। तो गाइस हाउसिंग के लिए मैं एक चीज आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप नए स्टूडेंट हो, यहाँ पे आ रहे हो, आपको डर लग रहा है कि आप भी कहीं होमलेस ना हो जाओ, तो गाइस ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आएगी अगर आप सब कुछ प्लान करके आओगे। अगर आपका कोई फ्रेंड एंड फैमिली में से यहाँ पे रह रहा है तो वो स्टार्टिंग में आपकी अकोमोडेशन देख सकते हैं इनिशियल डेज के अंदर। बट अगर आपके पास कोई भी पर्सन यहाँ पे नहीं है इवन देन आप एयरबीएनबी एडवांस में बुक करवा के अपना स्टे वगैरह यहाँ पे देख सकते हो। सो Canada आने से पहले ना ये सारी प्लानिंग एंड फाइनेंसेस आपको पहले से डन करके रखने पड़ेंगे, वरना हो सकता है यहाँ पे आने के बाद आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। और नॉर्मली यही होता है कि स्टार्टिंग के अंदर पंद्रह बीस दिनों के अंदर, महीने के अंदर ना पर्सन अपना कहीं ना कहीं टेम्परेरी जुगाड़ ढूंढ लेता है। एंड उसके बाद जैसे ही आप Canada स्टेबल होना स्टार्ट हो जाते हो, लाइक दो तीन महीने हो जाते हैं, आप सेटल डाउन हो जाते हो, आपके जितने भी नए फ्रेंड्स बन रहे हैं या फिर जितने भी कॉन्टैक्ट्स आपने नए बनाए हैं उनके थ्रू आपको कोई ना कोई लॉन्ग टर्म हाउसिंग भी मिल जाती है। तो इसलिए गाइस रश मत करो कि हम जल्दी से आते ही एक साल की लीज साइन कर लें, उसमें हो सकता है कि आप गलत डिसीजन भी ले लो, आपको अपना कॉलेज भी देखना है कहाँ पे है, आपको अपना काम भी देखना है कहाँ पे जाना है। सो ये सारी चीजों के लिए दो तीन महीने रुको और जो भी ये प्रोसेस है उससे स्टेप बाय स्टेप निकलते रहो। तो अपने इंडिया और Canada की पॉलिटिकल टेंशन के बारे में भी बात करते हैं। अब ट्रूडो साहब ने तो भाई ढंग से ही बोल दिया था कि हमें तो इंडिया के साथ भाई प्रोडक्टिव रिलेशनशिप ही बनाना है। तो ये जो हवा बनाई जा रही थी कि Canada और इंडिया की जो रिलेशन है वो शायद लॉन्ग टर्म तक सही नहीं हो पाएंगे, सो उसके लिए तो गाइज हमारे सामने प्रूफ है कि चीजें एस्केलेट नहीं हुई हैं, धीरे धीरे चीजें वापस से ट्रैक पे आ रही हैं। प्लस ये जो भी टेंशन है ना उससे हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स या फिर हम इमिग्रेंट्स ज्यादा अफेक्ट नहीं हो रहे। हमारे जो स्टडी वीजाज आने हैं उससे इनका कोई डायरेक्टली रिलेशन नहीं है। जो लोग यहाँ पे Canada में पुराने रह रहे हैं, जिन्होंने अपनी नेशनैलिटी चेंज कर ली थी, जिन्होंने कैनेडियन पासपोर्ट ले लिया था, जो कि अब कैनेडियंस हैं ऑन पेपर, तो उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, उनको वीजाज नहीं मिल रहे। बाकी जितने भी नए इमिग्रेंट्स हैं, अब लोगों को सात सात साल हो गए Canada रहते हुए, पीआर हो रखे हैं, तो वो आराम से इंडिया जा सकते हैं, उन्हें वीजा की नीड नहीं होती। So guys in the end मैं यही बोलूंगा कि प्रॉब्लम्स जो है या डिफिकल्टीज जो है वो आपको हर जगह फेस करनी रहेगी। It doesn't matter आप कोई भी कंट्री जा रहे हो। सो मेहनत करते जाओ, never stop chasing your dreams, और मेरी तरफ से ऑल the best जो भी नई जर्नी अपनी स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो ये था गाइस आज की वीडियो के अंदर, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.